Good evening students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में दक्षिण भारत के इतिहास का प्रारंभ कहाँ से हुआ के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, ठीक है। तो देखिएगा, कई बार दक्षिणी भारत के बारे में क्वेश्चन पूछ लेते हैं, दक्षिणी भारत के राजवंशों के बारे में पूछ सकते हैं। तो हम, हमने इससे पहले भी दो वीडियो बनाए हैं जो दक्षिण भारत की जानकारी के ऐतिहासिक स्रोतों के बारे में और दक्षिण भारत का जो भौगोलिक क्षेत्र है उसके बारे में जानकारी दी थी। तो आप प्लेलिस्ट में जाके और पहले वाले वीडियोज़ को भी देख सकते हैं, ठीक है। और यदि आप लोगों के पास कोई सुझाव हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं दक्षिण भारत के इतिहास का प्रारंभ कहाँ से हुआ था, ठीक है। देखिएगा, वैसे तो दक्षिण भारत का प्रारंभ पूर्ववैदिक काल में ही हो गया था, तथापि ईसा पूर्व छठी शताब्दी तक उत्तर भारत के साहित्य में विंध्य पर्वत के दक्षिणी भाग के विषय में जानकारी नहीं मिलती है, ठीक है। वैदिक साहित्य में उल्लेखित दक्षिणापथ तथा चेर पद की व्याख्या करना कठिन है। व्याकरण पाणिनि दक्षिण से परिचित नहीं थे। सर्वप्रथम कात्यायन के वार्तिक, जो ईसा पूर्व चतुर्थ शताब्दी में आए थे, में सुदूर दक्षिण के चोल, पाण्ड्य, केरल राज्यों का उल्लेख किया गया है। यवन राजदूत मेगस्थनीज ने अपनी इंडिका में पाण्ड्य जनपद का उल्लेख किया है। तो मेगस्थनीज ने इंडिका में कौन से जनपद का उल्लेख किया है? पाण्ड्य जनपद का। उसके अनुसार हेरिक्लेस की पुत्री वहां की शासिका थी। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में पाण्ड्य देश के मोती तथा मदुरा के सूती वस्त्रों का उल्लेख मिलता है। रामायण में चोल, केरल तथा पाण्ड्य राज्यों का उल्लेख मिलता है। महाभारत में भी सहदेव की विजय के संदर्भ में पाण्ड्य तथा दक्षिणापथ का उल्लेख प्राप्त होता है। इन महाकाव्यों में दक्षिण की कुछ नदियों तथा पर्वतों के भी नाम प्राप्त होते हैं। महाकाव्यों, पुराणों तथा तमिल साहित्य में अगस्त्य ऋषि की कथा मिलती है, जिन्हें दक्षिण में आर्य संस्कृति को फैलाने का श्रेय दिया जाता है। तो दक्षिण में आर्य संस्कृति को फैलाना, फैलाने का श्रेय किसे दिया जाता है? अगस्त्य ऋषि को। रामायण से पता चलता है कि जिस समय राम दंडक वन में ठहरे हुए थे, अगस्त्य ने उनसे भेंट कर बताया कि उन्होंने दक्षिण को आर्यों के निवास योग्य बनाया है। एक अन्य स्थल पर विवरण मिलता है कि अगस्त्य आश्रम की ओर जाते हुए राम ने लक्ष्मण को बताया था कि जिस सदा संसार का कल्याण चाहने वाले अगस्त्य ऋषि ने ही राक्षसों का संहार कर पृथ्वी को आर्यजनों के निवास योग्य बनाया था। वैदिक के साहित्य में दक्षिण के निवासियों को असुर तथा राक्षस कहा गया है। ऐतरेय ब्राह्मण में दक्षिण के निवासियों को आंध्र, पुंड्र, शबर, पुलिंद, मुतिब कहा गया है, जो विश्वामित्र के पुत्रों के वंशज थे, जिन्हें उन्होंने आर्य प्रदेश से बहिष्कृत कर दिया था। इस प्रकार ये कहा जा सकता है कि दक्षिण भारत के आर्यकरण की प्रक्रिया ईसा पूर्व एक हजार से प्रारंभ हुई तथा चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में समाप्त हुई। दक्षिण में आर्य सभ्यता का प्रचार प्रसार नंद तथा मौर्य राजवंशों के काल में तीव्र गति से हुआ। चतुर्थ शताब्दी ईस्वी पूर्व नंदों तथा मौर्यों के नेतृत्व में मगध साम्राज्य का चरमोत्कर्ष हुआ। नंद शासक महापद्म नंद ने प्रथम बार एक ऐसे साम्राज्य की स्थापना की जिसकी सीमाएँ गंगा घाटी के मैदानों तक फैली हुई विंध्य पर्वत के दक्षिण में पहुँच गई। पुराणों में उसके द्वारा विजित राज्यों की सूची में दक्षिण भारत के कलिंग तथा अस्मक के नाम मिलते हैं। कलिंग से तात्पर्य वर्तमान उड़ीसा प्रांत से है। खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख से भी पता चलता है कि किसी नंद राजा ने कलिंग को जीता, वहां एक नहर का निर्माण करवाया तथा अपने साथ जिनकी एक प्रतिमा उठा ले गया था। इस शासक की पहचान महापद्मनंद से की जाती है। गोदावरी तट पर नवनंद देहरा नामक नगर विद्यमान है। ऐसा लगता है कि इसका नामकरण नंदों के विजय की स्मृति में ही हुआ होगा। ग्यारहवीं शताब्दी के एक कन्नड़ लेख से पता चलता है कि नंदों ने कुंतल का प्रदेश जीता था। तमिल परंपरा में नंदों की अतुल संपत्ति का भी उल्लेख मिलता है। इससे पता चलता है कि नंद राजाओं ने जो संपत्ति एकत्र कर रखी थी उसका पता तमिल देश के लोगों को अच्छी तरह से था। संगमकालीन कवि मामूलनार स्पष्टतः इसका उल्लेख करता है। जहाँ तक मौर्य साम्राज्य के विंध्य पर्वत के दक्षिण में विस्तार का प्रश्न है, इस संबंध में जैन एवं तमिल परंपराओं तथा अशोक के लेखों के आधार पर हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं। जैन अनुश्रुतियों में कहा गया है कि भद्रबाहु ने मगध में बारह वर्षीय अकाल की भविष्यवाणी की थी, जिसके परिणाम स्वरूप चंद्रगुप्त ने अपने पुत्र के पक्ष में सिंहासन त्याग दिया तथा उन्हीं के साथ स्वर्ण बेलगोला, जो कर्नाटक राज्य में स्थित है, नामक स्थान पर तपस्या करने चला गया।
यही संलेखना विधि अर्थात उपवास द्वारा उसने अपना शरीर त्याग दिया था। तो संलेखना विधि क्या है, इसके बारे में हम वीडियो बना चुके हैं, देखिएगा पहले वाले वीडियोज में। श्रवण बेलगोला के समीपवर्ती क्षेत्रों में प्राप्त कुछ शिलालेखों में भी भद्रबाहु तथा उनके शिष्य चंद्रगुप्त द्वितीय मुनिंद्र का उल्लेख मिलता है। पांचवीं तथा छठवीं शताब्दी के दो शिलालेखों में भी भद्रबाहु तथा चंद्रगुप्त का उल्लेख मिलता है। बताया गया है कि उज्जैन में जब भद्रबाहु ने बारह वर्षों तक पड़ने वाले अकाल के विषय में भविष्यवाणी की, तब उत्तर का संपूर्ण जैन संघ दक्षिण में चला गया था। तब वे चंद्रगिरी पहाड़ी जो श्रवण बेलगोला में स्थित है पर पहुंचे तो वहां पहले से तपस्या कर रहे प्रभाचंद्र नामक आचार्य ने संपूर्ण संघ को उनकी सेवा में समर्पित कर दिया तथा स्वयं निर्वाण के को प्राप्त किया। श्री रंगपट्टनम के नवीं शताब्दी के एक लेख में बताया गया है कि भद्रबाहु तथा चंद्रगुप्त दोनों चंद्रगिरी की पहाड़ी पर तपस्या किया करते थे। स्वर्ण बेलगोला से ही मिलने वाले बारहवीं तथा पंद्रहवीं शताब्दी के दो शिलालेखों में भी ये विवरण मिलता है। अशोक के लेखों की प्राप्ति स्थानों पर दृष्टिपात करने से ये स्पष्ट हो जाता है कि दक्षिण में आंध्र तथा कर्नाटक तक का प्रदेश उसके साम्राज्य में सम्मिलित था। ये लेख आंध्र प्रदेश के गोवीमठ, पालकीगुंडू, मास्की, गुट्टी तथा कर्नाटक के ब्रह्मगिरी, सिद्धपुर, जटिंग रामेश्वर पहाड़ी आदि से मिलते हैं। इन सभी से प्रमाणित हो जाता है कि सुदूर दक्षिण में कर्नाटक तक अशोक का साम्राज्य विस्तृत था तथा दक्षिण प्रदेश की राजधानी स्वर्णगिरी थी। द्वितीय शिलालेख से पता चलता है कि उसके साम्राज्य की दक्षिणी सीमा पर चोल, चेर, पाण्ड्य, सतियपुत्त, केरलपुत्र तथा ताम्रपर्णि के राज्य स्थित थे और ये सभी तमिल राज्य थे जो उसकी साम्राज्य सीमा के बाहर पड़ते थे। अशोक के तेरहवें शिलालेख से पता चलता है कि उसने एकमात्र कलिंग को जीता था तथा इसके बाद उसने युद्ध बंद कर देने की घोषणा की। ऐसी स्थिति में कर्नाटक तक की विजय या तो अशोक के पिता बिंदुसार ने की या फिर बिंदुसार के पिता चंद्रगुप्त मौर्य ने की। जहाँ तक बिंदुसार का प्रश्न है, वह एक विलासी प्रवृत्ति का शासक था जिसे इतिहास विजेता के रूप में स्मरण नहीं करता। तिब्बती इतिहासकार तारानाथ का यह विवरण कि चाणक्य ने सोलह नगरों को रौंद डाला तथा बिंदुसार को पूर्व से पश्चिम समुद्र तट तक के भूभाग का स्वामी बनाया अत्यंत भ्रामक है, जिसकी पुष्टि किसी अन्य प्रमाण से नहीं होती।
अतः यही निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने ही सुदूर दक्षिण में कर्नाटक तक का भाग जीता था। इस प्रकार मौर्य काल में दक्षिण भारत मगध साम्राज्य का अंग था तथा वहाँ आर्य संस्कृति का व्यापक रूप से प्रचार प्रसार हुआ। मौर्य साम्राज्य के पतनोपरांत दक्षिण में स्वतंत्र राजवंशों का उत्कर्ष हुआ था, जिनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। तो ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में हमने दक्षिण भारत का प्रारंभ कहाँ से हुआ के बारे में जानकारी प्राप्त की और इसी प्रकार आपको और भी इंफॉर्मेशन हमारे YouTube channel IndiaOldDays.